हेलो दोस्तों, साथ आप सही के मेरे चैनल में। दोस्तों, इस वीडियो में इंपॉर्टेंट क्वेश्चन के ऊपर बात करेंगे। जितने भी 3rd Semester B.A Programme और बीए ऑनर्स वाले बच्चे हैं और जिनके पास डिसिप्लिन में Political Science का सब्जेक्ट है, ये सब्जेक्ट देख लो, Ancient and medieval Indian Political Thought। ये सब्जेक्ट जिस भी बच्चे के पास है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन देख लो कौन-कौन से क्वेश्चन है जो अभी के एग्जाम में पूछे गए हैं। दो Question paper आप सभी को दिखाऊंगा और ये दोनों Question paper अभी दिसंबर के ही हैं। तो देख लो दोस्तों कौन-कौन से क्वेश्चन हैं जो अभी के एग्जाम में पूछे गए हैं। बस ये दो Question paper आपको करने हैं, ये क्वेश्चन कर लोगे तो आराम से आपके पासिंग मार्क्स आ जाएंगे अच्छे खासे, ठीक है। तो अभी मैं सिर्फ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आप सभी को बता रहा हूँ, नेक्स्ट वीडियो में इनके कुछ आंसर भी आप सभी को बता दूंगा। जो क्वेश्चन दे रखे हैं इनमें से मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन ले आऊँगा और उनके आंसर भी आप सभी को प्रोवाइड करवा दूंगा। तो जितने भी बच्चे हैं 3rd Semester वाले, चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लेना, बेल आइकन प्रेस कर लेना, जैसे ही वीडियो अपलोड करूंगा नोटिफिकेशन आपको पहले मिल जाएगा, ठीक है। तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लेना और अगर कोई दिक्कत या डाउट है तो आप लोग मेरे को Instagram पे फॉलो कर लेना, मैसेज कर देना, लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन को मिल जाएगा और टेलीग्राम लिंक को भी ज्वाइन कर लेना। तो अब देख लो दोस्तों कौन कौन से क्वेश्चन है जो अभी के एग्जाम में पूछे गए हैं। दो Question paper हैं, तो पहला Question paper देख लो कौन कौन से क्वेश्चन है जो पहले Question paper में पूछे गए हैं, फिर उसके बाद दूसरा Question paper आप सभी को दिखा दूंगा। तो ये रहा दोस्तों आपका पहला क्वेश्चन। इसमें देखिए क्या बोला गया है पहले क्वेश्चन में, प्राचीन एवं मध्यकालीन भारतीय राजनीतिक चिंतन के मुख्य स्रोतों एवं विशेषताओं की चर्चा कीजिए। तो आपका ये पहला क्वेश्चन, ठीक है। तो दूसरा क्वेश्चन देख लेते हैं दोस्तों। ये पहला वाला मोस्ट इंपॉर्टेंट है, इसके ऊपर स्टडी जरूर करना आप लोग पहले क्वेश्चन के ऊपर, ठीक है। अब दूसरा क्वेश्चन देख लेते हैं। तो ये रहा आपका दूसरा क्वेश्चन। इसमें देखिए क्या बोला गया है दूसरे क्वेश्चन में, मनुस्मृति में मनु द्वारा प्रतिपादित हिंदू सामाजिक कानूनों का आलोचनात्मक विश्लेषण करें। तो आपका ये दूसरा क्वेश्चन, ठीक है। इसके ऊपर भी स्टडी जरूर करना, ये दोनों क्वेश्चन मोस्ट इंपॉर्टेंट है, मनुस्मृति के ऊपर तो जरूर करना आप लोग। अब तीसरा क्वेश्चन देख लेते हैं। ये रहा आपका तीसरा क्वेश्चन, ठीक है। तीसरा क्वेश्चन हो गया आपका ये। तो ये रहा तीसरा क्वेश्चन। इसमें देखिए बोला क्या गया है तीसरे क्वेश्चन में, शुक्र नीति के विशेष संदर्भ में राज्य सत्ता और शासन कला के पूर्व कौटिल्यन सिद्धांत का परीक्षण कीजिए। तो ये आपका तीसरे का क्वेश्चन, ठीक है। अब चौथा देख लेते हैं। तो ये रहा आपका चौथा क्वेश्चन। इसमें देखिए क्या बोला गया है चौथे क्वेश्चन में, मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों ये, ठीक है। इसके ऊपर स्टडी आप लोग जरूर करना। तो इसमें देखिए क्या बोला गया है, कौटिल्य के मंडल सिद्धांत पर प्रकाश डालें। क्या आपको लगता है कि यह समकालीन भारत में प्रासंगिक है? अपने उत्तर के कारण बताएं। तो आपका ये चौथा क्वेश्चन, ठीक है। तो इसके ऊपर स्टडी दोस्तों जरूर करना, कौटिल्य के ऊपर, ये 95% कंफर्म है, आ सकता है, तो इसके ऊपर स्टडी जरूर करना। तो अब पांचवा क्वेश्चन देख लेते हैं।
तो ये रहा आपका पांचवा क्वेश्चन। इसमें देखिए क्या बोला गया है पांचवें क्वेश्चन में, दीघनिकाय में अगनसुत्ता द्वारा वर्णित राज्य सत्ता के सिद्धांत की विस्तार से चर्चा करें। तो आपका ये पांचवा क्वेश्चन, दीघनिकाय में अगनसुत्ता द्वारा वर्णित राज्य सत्ता के सिद्धांत की विस्तार से चर्चा करें। तो आपका ये पांचवा क्वेश्चन हो गया, ठीक है। अब छठा क्वेश्चन देख लेते हैं। तो ये रहा आपका छठा क्वेश्चन। इसमें देखिए क्या बोला गया है छठे क्वेश्चन में, प्राचीन भारतीय राजनीतिक चिंतन में तिरुवल्लुवर के योगदान और प्रासंगिकता का परीक्षण कीजिए। तो आपका ये छठा क्वेश्चन, ठीक है। अब सातवां क्वेश्चन देख लेते हैं। तो ये रहा आपका सातवां क्वेश्चन। इसमें देखिए क्या बोला गया है, प्राचीन भारतीय राजनीतिक चिंतन में बसवन्ना के योगदान और महत्व पर चर्चा करें। तो आपका ये सातवां क्वेश्चन, ठीक है। प्राचीन भारतीय राजनीतिक चिंतन में बसवन्ना के योगदान और महत्व पर चर्चा करें, सातवां क्वेश्चन। अब नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। ये रहा दोस्तों आपका आठवां क्वेश्चन। इसमें देखिए क्या बोला गया है आठवें क्वेश्चन में, अबुल फजल की आईने अकबरी में संप्रभुता के तत्व का विश्लेषण करें। क्या यह बादशाहत के दैवीय सिद्धांत का समर्थन करता है? अपना प्रत्येक उत्तर विस्तार से दीजिए। तो आपका ये आठवां क्वेश्चन, ठीक है दोस्तों, ये भी इंपॉर्टेंट है, इसके ऊपर भी जरूर पढ़ना, ठीक है। अबुल फजल की आईने अकबरी। अब नवा क्वेश्चन देख लेते हैं। ये रहा आपका दोस्तों नवा क्वेश्चन। इसमें देखिए क्या बोला गया है नौवें क्वेश्चन में, भारत में सामान्यवादी परंपरा की उत्पत्ति और विकास का वर्णन करें। कबीर और गुरु नानक ने इस परंपरा को मजबूत करने में किस प्रकार योगदान दिया? तो आपका ये नवा क्वेश्चन, ठीक है। तो इसके ऊपर भी स्टडी करना आप लोग। अब आखिरी लास्ट क्वेश्चन देख लेते हैं पहले Question paper का, दसवां क्वेश्चन। तो ये रहा दोस्तों आपका आखिरी लास्ट दसवां क्वेश्चन। इसमें देखिए क्या बोला गया है, शंकराचार्य के अद्वैत दर्शन के प्रमुख प्रस्तावों की चर्चा करें। तो ये दस क्वेश्चन कंप्लीट हो गए पहले Question paper के। अब मैं आपको दूसरा Question paper दिखा देता हूँ। दोस्तों ये जितने भी क्वेश्चन बताए हैं ये कर लोगे, आपको इसके अलावा और कुछ करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। तो ये क्वेश्चन आप लोग ज़रूर कर लेना, ठीक है। और अभी मैं इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बता रहा हूँ आप सभी को, नेक्स्ट वीडियो में कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन इनमें से निकाल के ले आऊँगा जो आने ही आने मैक्सिमम, ठीक है। उनके आंसर भी आप सभी को प्रोवाइड करवा दूंगा। तो जितने बच्चे हैं चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लेना, बेल आइकन प्रेस कर लेना, जैसे ही वीडियो अपलोड करूँगा आपको नोटिफिकेशन पहले मिल जाएगा। और कोई दिक्कत या डाउट है तो मैसेज कर देना Instagram पे, लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन से मिल जाएगा, और टेलीग्राम लिंक को ज्वाइन कर लेना। तो अब दोस्तों दूसरा Question paper देख लो, उसमें कौन-कौन से क्वेश्चन है जो पूछे गए हैं। तो ये रहा आपका पहला क्वेश्चन दूसरे Question paper का। तो इसमें देखिए क्या बोला गया है पहले क्वेश्चन में, भारतीय राजनीतिक चिंतन की प्रमुख विशेषताओं की चर्चा कीजिए। तो आपका ये पहला क्वेश्चन दूसरे Question paper का।
अब दूसरा क्वेश्चन देख लेते हैं। तो ये रहा आपका दूसरा क्वेश्चन। इसमें देखिए क्या बोला गया है दूसरे क्वेश्चन में, मनुस्मृति में रचनाकारिता एवं अंत विरोधों पर प्रकाश डालिए। तो आपका ये दूसरा क्वेश्चन। दोस्तों ये दोनों क्वेश्चन मोस्ट इंपॉर्टेंट है, इनके ऊपर स्टडी जरूर करना, ठीक है। मनुस्मृति के ऊपर भी और भारतीय राजनीतिक चिंतन के ऊपर भी, ठीक है। तो अब तीसरा क्वेश्चन देख लेते हैं। तो ये रहा आपका तीसरा क्वेश्चन, इसके ऊपर स्टडी दोस्तों जरूर करना। पहले Question paper में मैंने बताया है कौटिल्य के ऊपर जरूर पढ़ना आप लोग, ठीक है। तो इसमें देखिए क्या बोला गया है, कौटिल्य के विचारों में राजा निरंकुश नहीं था। उपयुक्त कथन के आलोक में प्राचीन भारत में राज्य के सिद्धांत का मूल्यांकन कीजिए। तो आपका ये तीसरा क्वेश्चन, ठीक है। तो दोस्तों इसके ऊपर स्टडी जरूर करना, कौटिल्य के ऊपर एक क्वेश्चन जरूर आएगा। अब चौथा क्वेश्चन देख लेते हैं। तो ये रहा आपका चौथे का क्वेश्चन। इसमें देखिए क्या बोला गया है चौथे के क्वेश्चन में। दोस्तों ये क्वेश्चन शुक्र नीति वाला पहले Question paper में भी पूछा गया है, ठीक है। तो इसके ऊपर भी जरूर पढ़ना है आप लोग। तो इसमें देखिए क्या बोला गया है, शुक्र नीति में राजतत्व एवं शासन कला की अवधारणा क्या थी। शुक्र नीति में राजतत्व एवं शासन कला की अवधारणा क्या थी। तो आपका ये चौथा क्वेश्चन, ठीक है। तो इसके ऊपर भी जरूर पढ़ना। अब पांचवा क्वेश्चन देख लेते हैं। तो ये रहा आपका पांचवा क्वेश्चन। इसमें देखिए पांचवें क्वेश्चन में क्या बोला गया है, थिरुकुरल विश्व के उन प्राचीन नैतिक लेखकों में से एक है जो हमारे पास आया है। उपरोक्त कथन पर चर्चा कीजिए। तो आपका ये पांचवा क्वेश्चन थिरुकुरल, ठीक है, इसके ऊपर स्टडी जरूर करना। थिरुकुरल विश्व के उन प्राचीन नैतिक लेखकों में से एक है जो हमारे पास आया है। उपयुक्त कथन पर चर्चा करें। तो पांचवा क्वेश्चन हो गया। अब छठा क्वेश्चन देख लेते हैं। तो ये रहा आपका छठा क्वेश्चन। इसमें देखिए क्या बोला गया है छठे क्वेश्चन में, अगन्न सुत्ता में राज्यत्व के सिद्धांत के विशिष्ट तत्व क्या थे, परीक्षण कीजिए। तो आपका ये छठा क्वेश्चन, अगन्ना सुत्ता में राज्य तत्व के सिद्धांत के विशिष्ट तत्व क्या थे, परीक्षण कीजिए। तो छठा क्वेश्चन हो गया। अब सातवां क्वेश्चन देख लेते हैं। तो ये रहा आपका सातवां क्वेश्चन। इसमें देखिए क्या बोला गया है सातवें क्वेश्चन में, हिंदू दर्शन में आदि शंकराचार्य के योगदान की चर्चा और विश्लेषण कीजिए। तो आपका ये सातवां क्वेश्चन, हिंदू दर्शन में आदि शंकराचार्य के योगदान की चर्चा और विश्लेषण कीजिए, सातवां क्वेश्चन, ठीक है। अब आठवां क्वेश्चन देख लेते हैं। तो ये आठवां क्वेश्चन आपका, तो ये आपका आठवां और नौवां क्वेश्चन, ये आठवां है और ये नौवां, ठीक है। तो दोस्तों ये दोनों क्वेश्चन पिछले Question paper में भी पूछे गए हैं, बस लैंग्वेज थोड़ी चेंज कर दी है। तो आठवें में देखिए क्या बोला गया है, गुरु नानक के सामान्यवाद की प्रमुख विशेषताओं की चर्चा कीजिए, आपका आठवां। और नवे क्वेश्चन में देखिए क्या बोला गया है, अबुल फजल में राजशाही की अवधारणा का आलोचनात्मक परीक्षण कीजिए। तो आपका ये नवा क्वेश्चन अबुल फजल के ऊपर पहले Question paper में पूछा गया है, ठीक है। तो लैंग्वेज थोड़ी चेंज कर देते हैं, क्वेश्चन इसी से रिलेटेड पूछा जाएगा। अब दसवां क्वेश्चन देखते हैं, आखिरी लास्ट।
ये रहा आपका दसवां क्वेश्चन, किन्हीं दो के ऊपर टिप्पणी करनी है आप सभी को, ठीक है। तो चार पॉइंट दे रखे हैं, चार में से दो के ऊपर टिप्पणी करनी है। तो पहले में देखिए क्या बोला गया है, बृहस्पति का न्याय का सिद्धांत पहला, फिर दूसरा है आपका मनु की वर्ण की अवधारणा, दूसरा हो गया, फिर तीसरा है आपका कौटिल्य की विदेश नीति, चौथा है कबीर का सामान्यवाद। तो दोस्तों ये चार पॉइंट हैं जो आपको पढ़ने हैं, ठीक है। तो आखिरी लास्ट दसवां क्वेश्चन हो गया आपका ये। तो दो Question paper मैंने कंप्लीट करवा दिए, ये क्वेश्चन आप लोग ज़रूर कर लेना, इन्हीं में से आएगा और कुछ आपको करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। अभी मैंने इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बताए, नेक्स्ट वीडियो में कुछ क्वेश्चन के जो आने ही आने हैं उनके आंसर भी आपको प्रोवाइड करवा दूंगा। तो जितने भी बच्चे हैं चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लेना, वीडियो हेल्पफुल लगी हो लाइक करना और शेयर कर देना दोस्तों के साथ में। कोई दिक्कत या डाउट है तो Instagram पे मैसेज कर देना, लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन को मिल जाएगा, और टेलीग्राम लिंक को भी ज्वाइन कर लेना। Thank you.